अस्सलामुअलैकुम। दरख्त जितना ऊंचा होगा उसका साया भी उतना ही छोटा होगा, इसलिए ऊंचा बनने की बजाय बड़ा बनने की कोशिश करो। ज़मीन के ऊपर आजिज़ी के साथ रहना सीख लो, ज़मीन के नीचे सुकून से रह पाओगे। गुनाह को फैलाने का ज़रिया मत बनो, क्योंकि हो सकता है आप तो तौबा कर लो, पर जिसको आपने गुनाह पर लगाया है वो आपकी आखिरत की तबाही का सबब बन जाए। अपनी ज़िंदगी में हर किसी को अहमियत दो, जो अच्छा होगा वो खुशी देगा और जो बुरा होगा वो सबक देगा। अपनी ज़िंदगी ऐसे जियो कि अल्लाह ताला को पसंद आ जाओ। दुनिया वालों की सोच तो रोज़ बदलती रहती है। मसरूफ़ ज़िंदगी नमाज को मुश्किल बना देती है, लेकिन नमाज मसरूफ़ ज़िंदगी को भी आसान बना देती है। अल्लाह पाक हम सबको पाँच वक्त का नमाजी बना दे, आमीन। गैर ज़रूरी तनकीद वो तलवार है जो सबसे पहले खूबसूरत तल्लुकात का सर कलम करती है। इंसान का दिल तोड़ने वाला शख्स अल्लाह की तलाश नहीं कर सकता। इंसान की असल मौत तब होती है जब वो किसी के दिल से निकलता है। नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी इंशाअल्लाह। हक बात की पहली निशानी है उसकी हमेशा मुखालफत होती है। जिसकी कोई मुखालफत नहीं वो कतन हक नहीं। लोगों को दुआ के लिए कहने से ज़्यादा बेहतर है ऐसे अमल करो कि लोगों से लोगों के दिल से आपके लिए दुआ निकले। तहम्मुल अख्तियार करो, अपने दुश्मन पर गलबा पा लोगे। दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो, वफ़ा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। लफ्ज़ इंसान के ग़ुलाम होते हैं, मगर सिर्फ़ बोलने से पहले तक। बोलने के बाद इंसान अपने अल्फाज का ग़ुलाम बन जाता है। जो शख्स तुमसे दूरी अख्तियार करे तुम उसमें हरगिज़ दिलचस्पी मत लो। अच्छे लोगों की एक खूबी ये भी होती है कि उन्हें याद रखना नहीं पड़ता, वो याद ही रहते हैं। अगर कोई bilwaja apka dushman ban jay तो मान लीजिए आप में कुछ ख़ास है, सामने वाला हसद का शिकार है।
किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज़ है जो आपको एक न एक दिन ज़रूर मिलेगा किसी और के हाथों। आप खुद ही अपने लिए बेहतरीन दिलासा हैं, बेहतरीन दोस्त, बेहतरीन दुनिया और मुश्किल वक्त में बेहतरीन थपकी जो आपको कभी हारने नहीं देती। शिद्दत से मांगो, जो शिद्दत से मांगा जाए वो ज़रूर मिलता है। अल्लाह ताला तड़प ज़ाया नहीं जाने देते, वो दिलों के हाल से बखूबी वाकिफ़ हैं। जो तुम चाहते हो वो मिलेगा, वो नहीं तो उससे बेहतरीन मिलेगा। अल्लाह तुम्हारे लिए बेहतरी करता है, वो हमेशा वो करता है जो तुम्हारे लिए बेहतरीन हो। बस ना उम्मीद मत होना, दुआ करते रहना और शुक्र करते रहना। वक्त के साथ बहुत कुछ बदल जाता है, लोग भी, रिश्ते भी, एहसास भी और कभी कभी हम खुद भी। पता है ज़िंदगी उनकी भी गुज़र जाती है जो हंस के गुज़ारते हैं और उनकी भी जो रो के गुज़ारते हैं। बस इतना कहना है कि खुद चाहे हंस के गुज़ारें या रो के, लेकिन किसी दूसरे की आंखों में नमी का सबब अपनी ज़ात को कभी मत बनने दीजिएगा। शुक्रिया। दोस्त दूसरों के अच्छे होने का इंतज़ार ना करो, बल्कि उन्हें ख़ुद अच्छा बन कर दिखाओ कि अच्छा इंसान कैसा होता है। अल्लाह ताला तीन किस्म के लोगों को क़यामत के दिन नज़र रहमत से नहीं देखेगा। नंबर एक, वालदैन वालदैन का नाफरमान। नंबर दो, आदी शराब। और नंबर तीन, एहसान जतलाने वाला। इंसान सोए बगैर ग्यारह दिन तक ज़िंदा रह सकता है। नींद इंसान के लिए खाने से ज़्यादा ज़रूरी है। औरत के जिस्म से निकलकर, औरत के हाथों में पल कर जब ताकतवर बन जाते हो तो औरत ही आपको कम अक्ल, कमतर, कमज़ोर और जाहिल नज़र आती है। अपना और दूसरों का ख्याल रखें, खुश रहें, खुशियाँ बांटें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूला करें। अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।